नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Mehra classes में। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर का जो फाइनल रिजल्ट आना बाकी है उस पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों, क्या 13% की वजह से रिजल्ट अभी तक नहीं आया है या फिर पीएससी का कोई नया ड्रामा है? जब से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हुआ है असिस्टेंट प्रोफेसर का, तब से लेकर तारीख पे तारीख ही मिलती आ रही है। पहले हमें एग्जाम की डेट मिलती गई, फिर इसके बाद प्रोविजनल आंसर की के लिए हमें वेट करना पड़ा, फिर चैलेंज की जो लिंक होती है उसके लिए वेट करना पड़ा, और अभी तक जो फाइनल रिजल्ट है अभी तक नहीं आया है। 4 अगस्त को जो एग्जाम हुआ है उसकी प्रोविजनल आंसर की भी 21 जून को, सॉरी 21 अगस्त को जारी हुई है, और इसके बाद चैलेंज करने की जो लिंक है अभी तक एक्टिवेट नहीं हुई है। मतलब इंतज़ार पे इंतज़ार ही हम कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम इस पर डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम आगे की ओर, और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे की ओर। तो जहां पर हम देख सकते हैं दोस्तों कि MP assistant professor exam 2024, और आपकी जानकारी के लिए हम बता दें दोस्तों आपको कि जो नौ जून का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका जो एग्ज़ाम है वो 9 जून को ही हुआ था, ऑलरेडी आप सभी को पता है। और 19 जून को इसकी आंसर की जारी हुई थी, आंसर की बोले तो प्रोविजनल आंसर की। 30 तारीख के आसपास यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चैलेंज करने की जो लिंक है एक्टिवेट हुई थी, और इसके बाद अलग-अलग सब्जेक्ट की जो चैलेंज करने की लिंक एक्टिवेट हुई थी। तो लगभग 10 या 11 जून जुलाई, जुलाई तक इसमें चैलेंज कर सकते थे। इसके बाद जो अभी रिसेंटली एग्जाम हुआ है सेकेंड फेज का 4 अगस्त को, उसकी प्रोविजनल आंसर की भी 21 अगस्त को आई हुई है। लेकिन अभी चैलेंज करने की जो लिंक है अभी आना बाकी है, मतलब इतना टाइम हो चुका है। और ऑलरेडी आप सभी को पता है, क्योंकि आप भी अच्छे तरीके से आ, मतलब अच्छे एजुकेटेड है, नेट सेट पीएचडी होल्डर हैं, क्योंकि दोस्तों जब पेपर सेट होता है तो आंसर की उसी के साथ तैयार हो जाती है। जैसे कि 4 अगस्त को पेपर हुआ तो 6 अगस्त, 7 अगस्त, 8 अगस्त तक बिल्कुल आंसर की प्रोवाइड कर देना चाहिए। लेकिन 21 अगस्त आप देख सकते हैं कि 17-18 दिन बाद ये प्रोविजनल आंसर की आ रही है, मतलब खुद से ही डिले कर रहे हैं। अब इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है ना, इसमें कोई लोचा ही नहीं है, इसके पीछे कोई रीजन ही नहीं है कि इतना डिले करने का, ना ही कोई 13% का इशू है, ना कुछ भी इशू नहीं है। लेकिन आप समझ सकते हैं दोस्तों कि 21 अगस्त को आपकी प्रोविजनल आंसर की आई है और चैलेंज करने की लिंक अभी तक एक्टिवेट नहीं हुई है, अभी तक 27 अगस्त हो चुका है। उसके एक या दो दिन बाद फिर से एक्टिवेट कर देना चाहिए ताकि ये प्रक्रिया जल्दी से जल्दी आ जाए। जैसे कि न्यूज़पेपर में बताया था कि अब पीएससी पूरी तरीके से एक्शन में आ चुकी है, लेकिन दोस्तों मुझे तो नहीं लगता है कि ये एक्शन में आई है, वही सुस्त मुर्गों की तरह इसमें चाल चलती आ रही है। 2022 से नोटिफिकेशन आया और 2024 आज एंड होने पे आई हुई है। इसके बाद दोस्तों हम बात करें एमपी सेट का जो एग्जाम हुआ है रिसेंटली वाला, वो तेरह परसेंट का रिजल्ट है अभी तक होल्ड है। जी हाँ दोस्तों, तेरह परसेंट का होल्ड है और इन्होंने पिटीशन भी लगा रखी है कि हमको एपी में जो असिस्टेंट प्रोफेसर का जो एग्जाम हो रहा है उसमें हमें इसमें अपियर होने की परमिशन मिल जाए। तो कुछ लोगों को मिली है और कुछ लोगों को नहीं मिली, मतलब किसी ने तो पिटीशन ही नहीं लगाई। तो ये रिजल्ट अभी तक होल्ड होना पूरी तरीके से होल्ड है, अभी तक इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देखने को मिली। अब जो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम हो गया, रिजल्ट भी आने वाला है, अब तेरह परसेंट का रिजल्ट इतने दिन बाद देंगे तो उसका भी कोई मतलब नहीं है। अब जो हमारा मेन पॉइंट है दोस्तों कि वाकई में क्या तेरह परसेंट का जो रिजल्ट है उसकी वजह से रुका हुआ है। चलिए हम पहले तो हम जो रिजर्वेशन, सबसे पहले दोस्तों हम आपको आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि रिजर्वेशन ऑफ कैटेगरी वाइज जितनी पोस्ट आती है वो कौन कौन सी कैटेगरी को कितना परसेंट दिया जाता है आरक्षण में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जनरल कैटेगरी होती है उनको सत्ताईस प्रतिशत रिजर्वेशन है, मतलब जितनी भी पोस्ट आती है उसमें से सत्ताईस प्रतिशत अनरिजर्व कैटेगरी के लिए होता है। इसके बाद ईडब्ल्यू जो कैटेगरी है उसमें दस प्रतिशत है। इसके बाद ओबीसी जो कैटेगरी है वो देख सकते हैं आपके फोर्टीन परसेंट और अनाउंस किया जाता है और थर्टीन परसेंट रिजल्ट इनका होल्ड है, मतलब दोनों को मिलाकर देखा जाए तो सत्ताईस प्रतिशत का है, लेकिन केस लगा हुआ है इसलिए तेरह परसेंट को होल्ड कर लिया जाता है। इसके बाद एससी कैटेगरी देखें तो एससी कैटेगरी सोलह प्रतिशत इनको रिजर्वेशन है और एसटी को देखा जाए तो यहाँ पे बीस प्रतिशत है। अब इनको सबको प्लस कर लेते हैं, जैसे कि सेवन है और सेवन और चार सात चार ग्यारह और छः सत्रह, सेवेंटी सेवनटीन हो जाता है, कैरी का वन हो जाता है, टू और एक one three four four five two seven और एक कैरी का एट्टी सेवन। तो एट्टी सेवन रिजल्ट जो है अभी पब्लिश होता है और थर्टीन परसेंट का जो रिजल्ट है वो होल्ड कर लिया जाता है। अब हम बात करें कि क्या वाकई में तेरह परसेंट की वजह से रिजल्ट रुका हुआ है। जैसे कि कुछ चैनल है, अदर चैनल वाले बता रहे हैं कि तेरह परसेंट की वजह से रिजल्ट रुका हुआ है क्योंकि जो सीट है वो बढ़ रही है, ये एक तेरह परसेंट में और सत्तासी परसेंट को अलग अलग किया जा रहा है। और इसके बाद जो द सूत्र चैनल है उस पर भी यही बताया गया। लेकिन दोस्तों मुझे तो नहीं लगता कि तेरह परसेंट की वजह से ये रिजल्ट अभी तक रुका हुआ है। और तेरह परसेंट की वजह से यदि रिजल्ट रुकता तो आप एक ये एक बात बताइए कि जैसे अभी फिनाइल, फाइनल में कि तेरह परसेंट अभी यहाँ पे होल्ड कर लिया जाता है और कितने प्रतिशत अनाउंस कर लिया जाता है, थर्टी एट्टी सेवन परसेंट। अब जो एट्टी सेवन परसेंट का इंटरव्यू हो जाएगा, मतलब जितनी भी पोस्ट है उसका तीन गुना कैंडिडेट को उसमें शामिल कर लिया जाएगा और इसके बाद एट्टी सेवन को उसमें ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। अब जो बचे तेरह परसेंट, अब तेरह परसेंट का रिजल्ट कब आना बाकी है हाई कोर्ट की ओर से अभी कोई कंफर्म नहीं है। तो क्या इनके लिए अलग से इंटरव्यू होगा, क्योंकि तेरह परसेंट तो है, हालांकि ये भी कर सकते हैं, लेकिन तेरह परसेंट के लिए रिजल्ट अभी रोका जाता है तो इंटरव्यू बाद में होगा या नहीं होगा, या मतलब इनके लिए अलग से आ, मतलब कमेटी बनेगी कि भैया इनका इंटरव्यू होगा, तो इस तरीके से मैं ये इस तरीके से फेल भी हो जाता है। और दूसरी बात यह है दोस्तों कि जो एमपी असिस्टेंट प्रोफेसर का जो एग्जाम हो रहा है वो स्टेप टू स्टेप हो रहा है। जैसे कि सबसे पहली स्टेप जो है अपना अपन ने एग्जाम फॉर्म फिल किया, ठीक है। इसके बाद दूसरी स्टेप है कि अपन ने एग्जाम दिया। तीसरी स्टेप है कि आपकी जो चैलेंज करने की लिंक आती है उसको जो चैलेंज करना है या जो करना है, या फिर फाइनल ये देख सकते हैं कि फाइनल रिजल्ट, ठीक है। और फाइनल रिजल्ट के बाद चौथी स्टेप हो जाएगी आपकी कौन सी, इंटरव्यू की हो जाएगी, और पांचवी स्टेप में जाके आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। क्लियर है। लेकिन दोस्तों चौथी स्टेप पे ही इनको रोक लिया गया। अभी फाइनल पे रोका जाता है 87% रिजल्ट अनाउंस करने का, क्योंकि अभी कोई फाइनल ज्वाइनिंग नहीं हुई है। अभी सिर्फ अपन स्टेप को फॉलो कर रहे हैं। 13% जो दिया है, जैसे 3% में हमने एग्जाम दिया है और फाइनल आंसर की आई गई है और रिजल्ट आना बाकी है। यदि रिजल्ट में रोक लिया जाता है तो रिजल्ट से क्या मतलब, क्योंकि आगे की स्टेप है ना, अभी तो इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बाद जिनमें सिलेक्शन होना बाकी है उनको 13% को रोक लिया जाएगा और इसके बाद 87% को यहाँ पे अंदर कर लिया जाएगा। मतलब सीधा साधा सिंपल लॉजिक है और इसके अलावा कुछ नहीं। और इतना भी यदि समझते हैं कि चलो ठीक है, मान लेते हैं कि 13% की वजह से ये रिजल्ट रोक लिया जाता है, तो इनके पास इतने एक्सपर्ट है, इतनी बड़ी टीम है, इतनी गवर्नमेंट की सारी सुविधाएँ हैं, तो क्या ये 13% का इतने दिनों में क्लियर नहीं करते? क्या जितनी पोस्ट है वो 13% को अलग नहीं कर सकते थे? आराम से कर सकते थे, कोई दिक्कत ही नहीं। लेकिन पीएससी ऐसा कुछ करना ही नहीं चाहती, या ऊपर का दबाव है, तो इसके रिगार्डिंग तो कुछ कह नहीं सकते दोस्तों। बाकी आप खुद समझदार हैं, तो मुझे नहीं लगता दोस्तों कि 13% की वजह से ये रिजल्ट रुका हुआ है और इसके पीछे कुछ और रीज़न हो सकता है, या फिर आप ज्वाइनिंग बाद में देना चाहते हैं, जैसे कि रिजल्ट भी आ जाता है, इंटरव्यू हो जाता है और फिर इसके बाद फिर ज्वाइनिंग नहीं दे रहे हैं, तो इसमें भी काफ़ी टाइम लगता है। तो इसीलिए हो सकता है कि इसी के वजह से ये रिजल्ट रुका हुआ, कुछ भी हो सकता है, कोई फाइनल नहीं है। बाकी आप कमेंट सेक्शन में आप हमें कमेंट कर सकते हैं कि सर इसके पीछे रीज़न है या फिर ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही है, बाकी रिजल्ट आने का आपको भी इंतज़ार है, हमको भी इंतज़ार है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही है दोस्तों, फिर से मिलेंगे नई वीडियो नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।